में हम आपको बता रहे हैं panchayat chunav के तमाम नतीजे और अभी तक के जो रुझान सामने आए हैं उसके मुताबिक अभी भाजपा जो है वो आगे चल रही है और समाजवादी पार्टी अभी पीछे होती हुई नजर आ रही है। 1536 कुल वार्ड के अभी तक नतीजे सामने आए हैं। लखनऊ में अब तक सपा पीछे है। लखनऊ में 6 सीट पर सपा, 2 सीट पर बीजेपी आगे चल रही है। अब तक एक सीट पर बसपा के शशि जीते हैं। तो नतीजे देखिए इस तरीके से घोषित हुए हैं। लखनऊ में एक सीट पर अभी Congress आगे चल रही है, यानी लखनऊ में भी जो बड़ा उलटफेर है वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि अब तक सपा से पीछे है बीजेपी। अगर कल की बात करें तो कल भाजपा आगे चल रही थी, तमाम सीटों पर भाजपा के प्रत्याशियों का जो दबदबा था वो बना हुआ था, लेकिन अब समाजवादी पार्टी ने बढ़त बना ली है और 6 ऐसी सीट हैं जिस पर समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स आगे चल रहे हैं, जबकि 2 सीट पर सिर्फ भाजपा के कैंडिडेट्स आगे चल रहे हैं। अनुभव मेरे सहयोगी जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। अनुभव, सबसे पहले ताजा अपडेट बताइए, क्या अपडेट है, कितने सीट के नतीजे आ गए हैं अभी?
देखिए, अगर राजधानी लखनऊ की बात करें तो कुल 8 ब्लॉक और इन 8 ब्लॉक में से 493 ग्राम प्रधान के पदों पर चुनाव हुए थे, जिनमें से अब तक 434 ग्राम प्रधान विजयी घोषित हो चुके हैं। और वहीं अगर क्षेत्र पंचायत सदस्यों की बात करें तो 462 क्षेत्र पंचायत के सदस्य विजयी घोषित किए जा चुके हैं, जबकि 1400 के आसपास जो पंच होते हैं ग्राम पंचायत के सदस्य, उनको भी विजयी घोषित किया जा चुका है। लेकिन सबसे ज्यादा अगर हम बात करें तो सबकी निगाहें जो जिला पंचायत सदस्यों के जो चुनाव है, 25 वार्ड जो है लखनऊ में, उस पर है। और अभी तक जो नतीजे आए हैं उनमें एक का तो परिणाम आ गया है चिनहट का, वहां पर बसपा की जो उम्मीदवार थी उन्होंने जीत हासिल की है। और अगर बाकी की बात करें जो 24 है, वहां पर जो रुझान आए हैं उसमें बीजेपी अभी केवल 2 वार्ड में आगे दिख रही है, समाजवादी पार्टी 6 वार्ड में आगे दिख रही है, Congress 1 वार्ड में आगे दिख रही है और बाकी पर जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, निर्दलीय हैं, वो आगे दिख रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि लखनऊ में खासतौर से जो ग्रामीण इलाका है वहां पर बीजेपी को मात देती हुई नजर आ रही है समाजवादी पार्टी, क्योंकि आप अंदाजा लगाइए मोहनलालगंज से जो सांसद हैं कौशल किशोर, उनकी जो बहू है सविता रावत, वो लगातार पीछे चल रही है। दूसरा, बीजेपी ने बड़े जोर शोर से पूर्व सांसद रीना चौधरी को सरोजनी नगर वार्ड नंबर 15 से अपना कैंडिडेट बनाया। उम्मीद ये थी कि यहाँ लखनऊ की जो जिला पंचायत अध्यक्ष की सीट है वो महिला के लिए रिजर्व है, तो अगर वो जीतेंगी तो उनको उसका कैंडिडेट बना सकते हैं, पर वो भी लगातार सपा की जो पलक रावत है उनसे पीछे चल रही हैं। तो ये स्थिति है और कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के लिए को बेनिफिट मिलता दिख रहा है, उसके कार्यकर्ता उत्साहित है, जबकि बीजेपी के लिए अलार्मिंग सिचुएशन नजर आ रही है। और केवल लखनऊ में नहीं, अवध के जितना भी हम क्षेत्र है, कई जिलों की अगर बात कर लें तो वहां पर यही स्थिति दिख रही है। बीजेपी के कैंडिडेट पीछे चल रहे हैं रुझानों में, समाजवादी पार्टी कहीं आगे चल रही है, कहीं बसपा बीजेपी के कैंडिडेट को पीछे रखे हुए है। तो ये एक ऐसी सिचुएशन है और वो भी ऐसे वक्त में जब अब विधानसभा के चुनाव महज 8-9 महीने बाद पूरे प्रदेश में होंगे, तो अब इन नतीजों के बाद बीजेपी कैसे रिव्यू करेगी? क्योंकि हमने खुद लखनऊ में जो बीजेपी के जो जिला अध्यक्ष हैं उनसे बात की, उन्होंने साफ तौर पर बयान।
बिल्कुल, देखिए लखनऊ से जो नतीजे अनुभव सामने आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन की तरह हैं और बीजेपी के लिए चिंता बढ़ाने वाले हैं। शुक्रिया आपका अनुभव तमाम जानकारी के लिए। तो लखनऊ में लगातार समाजवादी पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने बढ़त बनाई हुई है और भाजपा बहुत पीछे चल रही है। सिर्फ 2 सीटों पर भाजपा ने बढ़त बनाई है, जबकि 6 सीट पर समाजवादी पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं वो आगे चल रहे हैं। इस बीच बीजेपी के सांसद कौशल किशोर की बहू पीछे चल रही है, ऐसी जानकारी मिल रही है। वार्ड नंबर 7 से पीछे हैं कौशल किशोर की बहू सविता। वार्ड 15 से बीजेपी की रीना चौधरी भी पीछे चल रही हैं। ये वो नाम है जो वीआईपी नाम है इस इलेक्शन के, वो पीछे चल रहे हैं। वार्ड 15 से मैदान में है पूर्व सांसद रीना चौधरी, जो फिलहाल सपा कैंडिडेट से पीछे चल रही हैं। तो जो वीवीआईपी चेहरे हैं इस चुनाव के वो भी भाजपा के अभी पीछे चल रहे हैं और समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स की तरफ से उन्हें शिकस्त मिलती हुई नजर आ रही है। हालांकि ये अभी रुझान है, लेकिन अब बहुत ज्यादा वक्त नहीं रह गया है इन रुझानों को नतीजे में कन्वर्ट होने के लिए। तो अभी ये जरूर कहा जा सकता है कि बीजेपी के लिए मुश्किलें हैं और बीजेपी के लिए ये जो नतीजे आ रहे हैं, जो रुझान सामने आ रहे हैं, ये कहीं ना कहीं अलार्मिंग सिचुएशन की तरह है, क्योंकि 2022 अब बहुत नजदीक है और उससे ठीक पहले लखनऊ में इस तरीके का प्रदर्शन, लखनऊ के जिला पंचायत इलेक्शन में जो ये निराशाजनक प्रदर्शन सामने आ रहा है बीजेपी का, कहीं ना कहीं कई गंभीर सवाल भी खड़े कर रहा है और कहीं ना कहीं ये बताता है कि जो जनता में नाराजगी सामने आ रही थी वो चुनावी परिणामों में भी देखने को मिल रही है। आप देखिए जो बड़े चेहरे हैं इस इलेक्शन के भाजपा के, वो भी पीछे चल रहे हैं। खुद सांसद की बहू पीछे चल रही हैं, कौशल किशोर की बहू सविता वार्ड नंबर 7 से पीछे चल रही हैं और जो पूर्व सांसद रीना चौधरी, जिनको बीजेपी ने वार्ड नंबर 15 से कैंडिडेट बनाया था, वो भी पीछे चल रही हैं। यहां पर भी सपा के जो कैंडिडेट हैं उन्होंने पूर्व सांसद रीना चौधरी को पीछे किया हुआ है, यानी सपा कैंडिडेट ने यहां पर भी बढ़त बनाई हुई है। कुल मिलाकर बात करें तो 6 सीटों पर समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट आगे हैं, जबकि सिर्फ 2 सीटें हैं जिस पर भाजपा प्रत्याशियों ने बढ़त बनाई हुई है। यानी यहां पर समाजवादी पार्टी जो है वो बेहतर परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है और साफ तौर पर समझा जा सकता है कि लोगों में नाराजगी है। रायबरेली से खबर, 52 में से 46 सीटों के रुझान सामने आ गए हैं। रायबरेली में सपा का बोलबाला है। 11 सीटों पर समाजवादी पार्टी रायबरेली में आगे चल रही है। 11 सीट पर सपा, 9 सीट पर Congress आगे चल रही है। ये बड़ा अपडेट मिल रहा है, जबकि बीजेपी तीसरे नंबर पर है। 5 सीट पर बीजेपी है। हालांकि यहां पर भी निर्दलियों ने अपना परचम लहराया है। 21 सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। तो सपा का बोलबाला है, 11 सीटों पर समाजवादी पार्टी आगे चल रही है। चूंकि रायबरेली Congress का गढ़ है तो यहां पर Congress ठीक परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। 9 सीट यहां पर Congress अपने खाते में डालती हुई नजर आ रही है और बीजेपी तीसरे नंबर पर पिछड़ गई है। 5 सीट पर बीजेपी के प्रत्याशी आगे हैं, जबकि 21 सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी बढ़त बनाए हुए हैं। 52 में से 46 सीट का ये जो रुझान है अभी सामने आया है और ये रुझान नतीजों में कब बदलते हैं जरूर देखने वाली बात होगी, क्योंकि अब धीरे धीरे करके जो रुझान है वो नतीजों में तब्दील होना शुरू हो गए हैं। रायबरेली के कुल 52 वार्ड, जिनमें से 46 वार्ड के रुझान सामने आए हैं और यहां पर भी समाजवादी पार्टी का बोलबाला है, यानी समाजवादी पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं वो आगे चल रहे हैं, उन्होंने बढ़त बनाई हुई है। 11 सीटों पर समाजवादी पार्टी का बोलबाला है। और प्रयागराज के सभी 84 सीटों के रुझान सामने आ गए हैं। अब तक आए रुझानों में बीजेपी को बड़ा नुकसान प्रयागराज से हो रहा है। ये बड़ा अपडेट, रुझानों में बीजेपी को सिर्फ 9 सीटों पर बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। देखिए 84 सीट हैं और सिर्फ 9 सीटों पर बीजेपी के जो कैंडिडेट्स हैं वो आगे हैं, जबकि 16 सीटों पर समाजवादी पार्टी के समर्थित जो प्रत्याशी हैं वो आगे हैं। तो देखिए प्रयागराज से इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि बड़ा नुकसान होता हुआ भाजपा को नजर आ रहा है, क्योंकि सभी 84 जो सीटें हैं उसके रुझान अब सामने आ गए हैं, जिनमें समाजवादी पार्टी ने बढ़त बनाई हुई है। 16 सीटों पर समाजवादी पार्टी ने बढ़त बनाई है, जबकि सिर्फ 9 सीटें हैं जिन पर बीजेपी आगे चल रही है। 5 सीटों पर बसपा है, करीब 50 सीटों पर देखिए यहां पर भी निर्दलीय प्रत्याशी जो है उनका परचम लहरा रहा है। 50 सीटों पर करीब निर्दलीय प्रत्याशी जो है वो आगे चल रहे हैं। हालांकि अभी आधिकारिक नतीजे सामने नहीं आए हैं, लेकिन जो शुरुआती रुझानों से जानकारी छनकर सामने आ रही है उसके मुताबिक बीजेपी को बड़ा नुकसान होता हुआ नजर आ रहा है। प्रयागराज में 84 सीटें हैं, जिनमें से सिर्फ 9 सीट पर बीजेपी के प्रत्याशी बढ़त बनाए हुए हैं। 16 सीट पर सपा और निर्दलीय प्रत्याशी यहां पर सबसे ज्यादा उम्मीदों पर खरा उतर रहे हैं। 50 सीटों पर निर्दलीय प्रत्याशी बढ़त बनाए हुए हैं। और अब अगली खबर उन्नाव से, जहां जीत की सूचना से पहले ही प्रधानी प्रत्याशी के निधन की खबर सामने आ रही है। उन्नाव से खबर, जहां मौत के बाद जीत की खबर सामने आई, चुनाव जीतने की खबर सामने आई। मतगणना से पहले ही प्रधान प्रत्याशी महिला की मौत हो गई। हसनगंज ब्लॉक के भोगला गांव से उन्होंने चुनाव जीता है, लेकिन इससे पहले वो अपने जीत का जश्न मना पाती, खुशी मना पाती, उनके निधन की खबर सामने आ रही है। यानी निधन के बाद ये जो खुशखबरी है वो घर उनके पहुंची है।
तो जीत की सूचना से पहले ही प्रधानी प्रत्याशी की मौत, मौत के बाद चुनाव जीतने की जो खबर है वो सामने आई है। मतगणना से पहले प्रधान प्रत्याशी महिला की मौत हो गई, उन्नाव से खबर है। हसनगंज ब्लॉक के भोगला गांव का ये मामला है। मऊ से खबर, जहां मधुबन ब्लॉक के जिला पंचायत के चारों सीटों पर नतीजे घोषित हो गए हैं। वार्ड नंबर 1 की बात करें तो मधुबन ब्लॉक से निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत हासिल की है। वार्ड 2 की बात करें तो मधुबन ब्लॉक से सपा के राजेश यादव ने जीत हासिल की है। वार्ड 3 की बात करें तो मधुबन ब्लॉक से निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत हासिल की है। अगर वार्ड 4 की बात करें तो मधुबन ब्लॉक से निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत हासिल की है। तो यहां पर भी निर्दलीय प्रत्याशियों का जो दबदबा है वो साफ तौर पर देखा जा सकता है। मधुबन ब्लॉक के जिला पंचायत सीटों के नतीजे आ गए हैं। वार्ड 1 से निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत हासिल की है। अगर वार्ड 2 की बात करें तो सपा के राजेश यादव ने यहां पर जीत हासिल की है, उन्होंने जीत दर्ज की है वार्ड 2 में। वार्ड 3 की बात करें तो निर्दलीय उम्मीदवार की वार्ड 3 में भी जीत हुई है, यानी निर्दलीय प्रत्याशी लगातार जीत का परचम लहरा रहे हैं। और वार्ड 4 की बात करें तो निर्दलीय उम्मीदवार की वार्ड 4 पर भी जीत हुई है, यानी एक सीट पर सपा और बाकी की जो सीटें हैं उनमें निर्दलीय प्रत्याशी जीतते हुए नजर आ रहे हैं। झांसी से अगली खबर, जहां 24 जिला पंचायत सीटों के नतीजे घोषित हो गए हैं। झांसी में 9 सीटों पर बीजेपी, 6 सीट पर सपा, झांसी में 5 सीट पर बसपा और 1 सीट पर Congress को जीत मिली है, जबकि 3 सीटों पर निर्दलियों ने जीत हासिल की है। तो झांसी में 24 जिला पंचायत के जो नतीजे हैं वो घोषित हो गए हैं। 9 सीट पर भाजपा ने जीत दर्ज की है, 6 सीट पर समाजवादी पार्टी ने जीत दर्ज की है, 5 सीट पर बसपा, 1 सीट पर Congress को जीत मिली है, जबकि 3 सीटें हैं जो निर्दलीय के खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं। यानी झांसी से थोड़ी सी राहत की खबर भाजपा के लिहाज से है, क्योंकि झांसी में जो ज्यादा सीटें हैं वो भाजपा के कब्जे में जाती हुई नजर आ रही हैं। 9 सीट पर बीजेपी के प्रत्याशी जीते हैं, जबकि कुल 6 ऐसी सीट हैं झांसी की जहां पर समाजवादी पार्टी ने जीत दर्ज की है। पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। गोंडा से बहरहाल एक बड़ी खबर, जहां बभनजोत 3 से सपा उम्मीदवार की जीत दर्ज हो गई है। बभनजोत 3 से सपा के अमर यादव जीते हैं, जबकि मनकापुर प्रथम से बीजेपी के प्रमोद आर्य जीते हैं। बभनजोत 3 से सपा के अमर यादव ने जीत दर्ज की है। मनकापुर प्रथम से बीजेपी के प्रमोद आर्य जीते हैं। यानी अब गोंडा में भी जो रुझान है वो नतीजों में कन्वर्ट होना शुरू हो गए हैं। बभनजोत 3 से सपा उम्मीदवार अमर यादव ने जीत दर्ज की है, जबकि गोंडा की ही मनकापुर प्रथम से बीजेपी के प्रमोद आर्य जीते हैं।
पीलीभीत से खबर, वार्ड नंबर 20 से प्रत्याशी रुकैया का निधन हो गया है। पूर्व कैबिनेट मंत्री रियाज की बेटी थी रुकैया। रियाज अहमद के बाद बेटी रुकैया का भी निधन हो गया है। प्रत्याशी रुकैया आरिफ ने बरेली के अस्पताल में दम तोड़ा। पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रुकैया आरिफ का निधन हो गया। रुकैया आरिफ को वार्ड नंबर 20 में हार भी मिली है, लेकिन ये खबर उन तक पहुंच पाती उससे पहले ही उनका निधन हो गया है, ऐसी जानकारी मिल रही है। रुकैया आरिफ ने बरेली के अस्पताल में दम तोड़ दिया। पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष रुकैया आरिफ का निधन बरेली के एक अस्पताल में हुआ है। हालांकि वो इलेक्शन भी हार गई, चुनाव भी हार गई और जिंदगी की जंग भी हार गई। वार्ड नंबर 20 से, पीलीभीत के वार्ड नंबर 20 से प्रत्याशी थी, पूर्व कैबिनेट मंत्री रियाज की बेटी थी रुकैया आरिफ, जिनके निधन की जानकारी मिल रही है, जिनके निधन की खबर मिल रही है। रुकैया आरिफ जो कि पूर्व कैबिनेट मंत्री की बेटी थी, एक हफ्ते पहले ही उनका भी निधन हुआ था। उनके पिता का निधन हुआ था कोविड की वजह से और अब उनके निधन की जानकारी मिल रही है। वार्ड नंबर 20 से प्रत्याशी थी रुकैया, पूर्व कैबिनेट मंत्री रियाज की बेटी थी, जिनका एक हफ्ते पहले कोविड की वजह से निधन हुआ था। विक्रांत पंडित हमारे सहयोगी जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। विक्रांत, क्या कुछ जानकारी है, किस वजह से दुखद खबर मिली, क्या हुआ था रुकैया आरिफ को?
बिल्कुल प्राची, बताना चाहेंगे जिस तरीके से पूर्व कैबिनेट मंत्री हाजी रियाज अहमद की बेटी जो रुकैया आरिफ थी, कोरोना से जंग लड़ते हुए अपने पिता के साथ बरेली के एक निजी अस्पताल में भर्ती थी और जिनका आज निधन हो गया। बड़ी बात यह है कि वो चुनाव भी लड़ रही थी, वार्ड 20 नंबर से जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ रही थी और चुनाव में भी उनको शिकस्त मिली है। तो कहीं ना कहीं कोरोना से भी जंग हार गए हैं। ये एक समाजवादी पार्टी को एक भारी क्षति होगी कि पहले पूर्व कैबिनेट मंत्री उनके पिता, जिनके बाद उनको उनकी कमान संभालनी थी राजनीति की, और उसके चलते अब कोरोना से उनकी बेटी भी जंग हार गई है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी के लिए। तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। पूर्व मंत्री की बेटी रुकैया आरिफ का निधन हो गया। उनके पिता ने भी एक हफ्ते पहले कोरोना से जंग लड़ते हुए उनका निधन हुआ था और एक हफ्ते बाद रुकैया, जो कि खुद कोविड से पीड़ित थी, उनका भी निधन हो गया है। इस बीच बस्ती से अगली खबर मिल रही है। बीजेपी सांसद और राष्ट्रीय मंत्री हरीश द्विवेदी के प्रतिनिधि यहां पर हार गए हैं। हरैया तृतीया से जिला पंचायत सदस्य का वो चुनाव लड़ रहे थे। राजेश पाल चौधरी को बीजेपी के बागी देशराज की पत्नी ने हराया है। टिकट नहीं मिलने पर बीजेपी नेता देशराज पार्टी से बागी हो गए थे। हरीश द्विवेदी के प्रतिनिधि राजेश पाल चौधरी को बुरी हार यहां पर मिली है। राजेश को जिला पंचायत अध्यक्ष का प्रमुख दावेदार माना जा रहा था।
अपने प्रतिनिधि को जिता पाने में सांसद हरीश द्विवेदी नाकाम हो गए हैं और उन्हें अपने ही पार्टी के बागी ने हरा दिया है। देशराज, जो कि टिकट ना मिलने की वजह से नाराज हुए थे बीजेपी नेता और बागी हो गए थे, बागी तेवर उन्होंने अख्तियार कर लिया था और अपनी पत्नी को उन्होंने चुनाव लड़ाया था और उन्हीं की पत्नी ने सांसद के प्रतिनिधि को हराया है। बीजेपी सांसद और राष्ट्रीय मंत्री हरीश द्विवेदी के प्रतिनिधि ने यहां पर हार गए हैं वो और उन्हें हराया है खुद बीजेपी के बागी देशराज की पत्नी ने। तो ये इस वक्त बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, राजेश पाल चौधरी को बीजेपी के बागी देशराज की पत्नी ने हराया है। दरअसल टिकट मांगा जा रहा था बीजेपी नेता देशराज की तरफ से, लेकिन टिकट जब उन्हें नहीं दिया गया और सांसद के प्रतिनिधि को दिया गया, इसी से नाराज होकर देशराज ने अपनी पत्नी को चुनावी मैदान में उतारा था। और अब जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक ये कि बागी हुए देशराज भारी पड़ गए हैं बीजेपी कैंडिडेट पर, क्योंकि बीजेपी कैंडिडेट को भारी शिकस्त यहां पर दी गई है। बीजेपी नेता देशराज की पत्नी की तरफ से बागी हो गए थे, नाराजगी जाहिर की थी और इसी नाराजगी में विरोध करते हुए अपनी जो बीवी है उनको चुनावी मैदान में उतारा था। और नतीजा अब इस चुनाव का कुछ ऐसे सामने आया है कि सांसद के प्रतिनिधि हारे हैं। और मथुरा से खबर, जहां राष्ट्रीय लोकदल को काफी बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। मथुरा से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, 9 सीटों पर आरएलडी मथुरा में आगे चल रही है। 9 सीटों पर आरएलडी ने अपना कब्जा किया है। 10 सीटों पर भाजपा, 9 सीटों पर बसपा आगे चल रही है। यानी मथुरा की बात करें तो आरएलडी ने यहां पर अच्छा खासा परफॉर्म किया है, जबकि सिर्फ एक सीट पर सपा और 2 पर निर्दलीय आगे हैं। तो मथुरा क्षेत्र की अगर बात कर लें तो मथुरा में 33 में से 31 सीटों के रुझान अब सामने आ गए हैं और इस रुझान के मुताबिक राष्ट्रीय लोकदल को काफी बढ़त मथुरा में मिलती हुई नजर आ रही है। आरएलडी को काफी बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। मथुरा में 9 सीटों पर आरएलडी आगे चल रही है, यानी राष्ट्रीय लोकदल 9 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि 10 सीट पर बीजेपी और 9 सीट पर बसपा आगे चल रही है। एक सीट पर समाजवादी पार्टी और 2 पर निर्दलीय प्रत्याशी आगे चल रहे हैं। तो मथुरा में जिस तरीके से महापंचायतें हुई हैं, जिस तरीके से किसानों का मुद्दा जोर शोर से उठाया गया है, उसके बाद ये जो नतीजे आए हैं कहीं ना कहीं उसका भी आफ्टर इफेक्ट समझा जा सकता है, क्योंकि ये जो रुझान सामने आ रहे हैं इसके मुताबिक आरएलडी ने अच्छा परफॉर्म किया है। 9 सीटों पर आगे चल रही है आरएलडी। अनिल सारस्वत मेरे सहयोगी जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। अनिल, देखिए रुझान सामने आए हैं जिसमें आरएलडी ने बढ़त बनाई हुई है, आरएलडी ने यहां पर अच्छा परफॉर्म किया है। कब तक ये जो रुझान है वो नतीजों में तब्दील हो जाएंगे अनिल?
जी, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर बीजेपी 10 सीटों पर आगे चल रही है और समाजवादी पार्टी की बात की जाए तो यहाँ पर एक सीट पर आगे है। और लेकिन राष्ट्रीय लोकदल, जिसने यहाँ पर कई रैलियां की थी, जिनके प्रमुख नेता जयंत चौधरी और अजीत सिंह ने यहाँ पर कई रैली की थी, किसानों के आंदोलन भी उठाए थे, तो यहाँ पर उनको बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। वो 9 सीटों पर आगे चल रही है। और अगर बसपा की बात की जाए तो बसपा भी यहाँ पर 9 सीटों पर आगे चल रही है और अन्य लोग जो हैं अन्य 2 सीटों पर आगे चल रहे हैं। यहाँ पर अगर बसपा की बात की जाए तो बसपा के भी यहाँ पर गद्दावर नेता हैं श्याम सुंदर शर्मा हैं, उनकी सीट पर भी यहाँ पर अच्छी खासी बढ़त हासिल किए हुए हैं और वो एक निर्णायक मोड़ पर पहुंचने वाले हैं। जी।
शुक्रिया आपका अनिल तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, आरएलडी का जिस तरीके से यहाँ पर परफॉर्म कर रही है, इसे वाकई में समझा जा सकता है कि जो महापंचायतें की गई हैं किसानों के पक्ष में आरएलडी के नेता की तरफ से कहीं ना कहीं उसका असर होता हुआ नजर आया है।